कन्नौज में शुक्रवार रात भीषण बड़ा हादसा हुआ है। यहाँ के जीटी रोड हाइवे पर डबल डेकर बस और ट्रक में जबरदस्त टक्कर देखने को मिली है, जिसके बाद ये भीषण हादसा हुआ है। आर नाइन टीवी ने सबसे पहले ये खबर दिखाई थी। हालाँकि अब इसके बाद सीएम योगी ने पीड़ितों को मुआवजे का ऐलान भी किया है और इलाज के निर्देश भी दिए हैं। तो कन्नौज से जयपुर जा रही थी ये बस और इसी दौरान हादसे का शिकार हुई। तो हाईवे पर डबल डेकर बस और ट्रक कर, ट्रक में ये जबरदस्त टक्कर हुई, जिसके बाद बस में भीषण आग लग गई। इस हादसे में 20 लोगों के मरने की आशंका जताई जा रही है। वहीं 21 लोग झुलस गए हैं। बस फर्रुखाबाद की थी जो कन्नौज के गुरसहायगंज से जयपुर जा रही थी और इस बस में करीब 45 यात्री सवार थे। हादसे में घायल हुए लोगों को कन्नौज के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो देर रात आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन बस पूरी तरह से जलकर खाक हो गई। बस विमल चतुर्वेदी ट्रेवल्स की थी। आपको बता दें कि आर नाइन टीवी ने सबसे पहले इस हादसे की खबर दिखाई थी। इस हादसे की खबर का असर यहां पर होते हुए सीएम योगी ने तुरंत इस पूरे मामले पर संज्ञान लेते हुए पीड़ितों को इलाज का यहाँ पर निर्देश दिया, तो साथ ही मुआवजे का ऐलान भी किया। तो बस इस पूरी तरह से जलकर खाक हो गई। तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। तो इस साल का ये सबसे बड़ा हादसा जो है वो माना जा रहा है। तो बस में आग लगी थी और पूरी बस जल जलकर किस तरह से राख हो गई वो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। ये चार तस्वीरें हैं किस तरह से मौके पर अफरा तफरी देखी गई। तो कन्नौज बस हादसा जिसके चलते सभी की रूह कपा देने वाली ये घटना, और यहाँ बताया जा रहा है कि 20 से ज्यादा लोगों के मरने की आशंका है। हालांकि अभी तक कोई पुष्टि यहाँ पर नहीं हुई है। 21 लोग घायल हैं जिनकी स्थिति को देखते हुए अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया है। तो ये चार तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। तो जहां सबसे पहले तस्वीर में आप देख सकते हैं किस तरह से पूरा ही हादसा यहां पर हुआ, टक्कर होते ही बस किस तरह से जलने लग गई। दूसरी तस्वीर, बस पूरी तरह से जलकर खाक हो गई और फिलहाल जो घायल हैं उनका अस्पताल में इलाज जारी है। 21 जो लोग हैं वो घायल बताए जा रहे हैं। तो मौके पर पुलिस अधिकारी मौजूद हैं। पूरे हादसे को लेकर जांच पड़ताल की जा रही है कि आखिर किसकी लापरवाही के चलते ये हादसा हुआ है। तो बताया जा रहा है कि 45 लोग इस बस में सवार थे, जिनमें से 20 लोगों की मौत की आशंका जताई जा रही है। आर नाइन टीवी पर सबसे पहले खबर दिखाई गई थी और ये चार तस्वीरों के जरिए आपको आर नाइन टीवी के जरिए हम आपके टीवी स्क्रीन पर ये तस्वीर इस बड़े हादसे की दिखा रहे हैं, जहां पहली तस्वीर में देख रहे हैं किस तरह से धू धू कर जलती हुई ये बस नजर आ रही है। ट्रक और बस में ये जबरदस्त टक्कर हुई, जिसके चलते ये भीषण सड़क हादसा, साल का सबसे बड़ा हादसा जो है वो इसको माना जा रहा है। तो दूसरी तस्वीर, ये किस तरह से बस जलकर पूरी तरह से राख में तब्दील हो गई, वो आपको हम तस्वीर में दूसरी तस्वीर के जरिए दिखा रहे हैं। तीसरी तस्वीर घायलों की है जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। 21 जो लोग हैं वो घायल बताए जा रहे हैं। तो वहीं चौथी तस्वीर मौके पर किस तरह से पुलिस अधिकारी मौजूद है, मौके का मुआयना यहां पर किया जा रहा है। हर एक एंगल से इस पूरे हादसे को लेकर जांच पड़ताल की जा रही है, लोगों से भी पूछताछ यहां पर की जा रही है। तो उत्तर प्रदेश में बस में आग लगने के बाद किस तरह की अफरा तफरी देखी गई, इन चार तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं। और जो प्रत्यक्षदर्शी हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि बस और ट्रक की टक्कर के बाद बस में भीषण आग लग गई, जिससे लोगों ने बस से निकलने की कोशिश भी की। आनन फानन में बस में से कुछ लोग निकले भी, लेकिन एक बड़ी संख्या में इस हादसे में लोग घायल हुए हैं। 21 लोगों के घायल होने की खबर है। हालांकि भी पुष्टि नहीं हुई है कि कितना जानी नुकसान यहां पर हुआ है, लेकिन जिस तरह से पूरी घटना घटी है, ये भीषण हादसा हुआ है, उसके चलते 20 लोगों के मरने की आशंका जताई जा रही है। लेकिन चार तस्वीरों के जरिए किस तरह से इस हादसे के दौरान अफरा तफरी मची, अफरा तफरी का माहौल देखा गया, वो आप इन चार तस्वीरों के जरिए दिखा देख रहे हैं।
जिन लोगों ने अपने परिजनों को खोया है उन सब के प्रति हमारी पूरी संवेदना है। बेहद दुखद और दर्दनाक हादसा है। मैंने अपने मंत्रिमंडल के सहयोगी श्री रामनरेश अग्निहोत्री जी को भी कहा है कि वे घटनास्थल पर जाएं और पीड़ित परिजनों के साथ साथ घायलों को भी वहां पर देखें। घायलों को हर संभव सहायता देने, उपचार कराने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही राज्य सरकार ने पीड़ित परिवारों जो मृतक हैं उनके परिजनों को दो दो लाख रुपए की सहायता और घायलों को पचास हजार रुपये सहायता की देने की भी निर्णय लिया है। जिलाधिकारी से मैंने इस पूरी घटना की जानकारी मांगी है।